दोस्तो हम सभी के पास मोबाईल आने के बाद से यह हमारी एक तरह से बेसिक नीड बन चुकी है और इसके बिना तो कुछ घंटे भी हम नहीं बिता पाते और इसलिए जहाँ पर पहले बच्चों और बड़ों को अपने आपको इंटर्टेन करने के लिए कुछ फिजकल गेम खिलना पड़ता था वहीं अब लोग दिन रात सिर्फ मोबाईल पर बिताना ही पसंद करते हैं और यहाँ पर अपने आपको इंटर्टेन करने के लिए उनके पास कई सारे आप्शन्स हैं जैसे की वीडियो देखना, म्यूजिक सुनना और सोशल नेटवर्किंग साइट प बात से इसमें बड़े-बड़े और एडवांस टेकनॉलजी वाले गेम भी बड़ी आसानी से प्ले किये जा सकते हैं और इसलिए आजकल गेम बनाने वाली ज्यादातर कमपनी मोबाईल के लिए ही गेम बनाना पसंद करती हैं हालकि यहाँ पर भी कॉमपेटिशन काफी यार हो पाता है और दोस्तो आज की इस वीडियो में भी हम बात करेंगे एक ऐसे ही गेम के बारे में जिसने की अपनी लॉंचिंग के बात से ही सफलता की हर उचाईयों को छुआ और शिरवात के बात से ही यह लोगों का फेवरिट बना हुआ है जी हाँ दोस्तो हम बात कर है क्लाश आफ क्लांस गेम की जिसे कि आपने एक भार तो जरूरी खेला होगा और अगर आप गेम के शौकिन नहीं भी है तब भी लोगों से इसके बारे में सुनतो लिया ही होगा यह मोबाइल स्ट्राटेजी वीडियो गेम एंडॉइड और आई उस प्लेटफॉर्म की करने के बाद उनसे रिसोर्सेज लेकर खुद का टाउन बनाना होता है और यह रिसोर्सेज गोल्ड, एलिक्सर और जेम्स की तरह से कई सारे हो सकते हैं और दोस्तों यहाँ पर प्लेयर्स एक दूसरे से जुड़कर क्लैंस भी बना सकते हैं और प्लेयर्स का ग्रूप क्लै सा गेम प्ले का फीचर बताया है लेकिन चलिए अब हम जानते हैं क्लैश आफ क्लैंस गेम की सफलता की कहानी तो दोस्तों इस गेम को जिस कंपनी ने बनाया था उसका नाम है सुपरसेल यह बैसिकली फिनलैंड बेस्ट कंपनी है और इसकी शुरुआत 2010 में इलका पनानेन ने की थी शुरू में तो यह कंपनी हर प्लेटफॉर्म के लिए गेम बनाने का काम किया करती थी लेकिन आगे चलकर उन्होंने अपनी स्ट्राटीजी में काफी बदलाव किया और फ्यूचर को देखते हुए उन्होंने अपना फोकस केबल और केबल मोबाइल गेम बनाने पर केंद्रित कर लिया अलगे दोस्तों कंपनी के शुरुआती समय में महच 15 लोगी यहाँ पर काम किया करते थे लेकिन इलका और उनकी छोटी सी टीम का यही मकसद हुआ करता था कि वे एक ऐसा गेम बनाये जिसे की लोग बिना बोर हुए सालों तक खिल सके वैसे तो सूपरसेल कंपनी ने अलग-अलग तरह के कई सारे गेम्स पर काम किया था लेकिन उन्होंने सिर्फ चार गेम को ही मार्केट में लाँच किया क्योंकि बाकी के जो गेम्स उन्होंने बनाये थे उसे तो उनके डेवलपर ने ही प्ले करके रिजेक्ट कर दिया था दरसल वे मार्केट में अपने बेस्ट प्रोड़क्ट के साथ हमेशा ही उतरना चाहते थे और इसलिए सफलता मिलने से पहले 14 गेम्स बनाने के बाद भी उन्होंने उसे रिलिज नहीं किया और इस तरह से कमपनी के पहले सक्सेस्फुल गेम का नाम था Hey Day इस गेम को पहले दिन से ही positive reviews मिलने लगे और लोगों को भी यक काफी पसंद आया हलकि कमपनी सिर्फ यहीं रुकने के इरादे से नहीं आई थी इलका और उनकी टीम को आगे भी कुछ ऐसा करना था जिसे की पुरी दुनिया में उनके गेम्स को सबसे ज़्यादा पहचान मिले और फिर अपने इसी सोच के साथ उन्होंने एक और गेम बनाना शुड़ो किया जिसका code ने magic रखा गया इस गेम को बनाने का मुख्य उद्देश्य था रियल गेमर्स का ध्यान मूबाइल गेम की तरफ आकर्षित करना दरसल अक्सर होता क्या था कि जो हाइटकोर गेमर्स होते थे वे मूबाइल गेम्स को बचकाना समझते थे और इसलिए यह काम सुपर सेल के लिए बहुत ही ज़्यादा कठिन था हलाकि यहाँ पर काम करने वाले लोग इस तरह के गेम को बनाने में अपना पुरा एफोर्ड देने के लिए तयार थे और अखिरकार अपने इस प्राजेक्ट पर काम शुरू करने के बाद से उन्होंने एक ऐसा गेम बना ही लिया जिसमें हार्ड कोर गेमर्स के लिए बिल्कुल सही डिफकल्टीज थी वहीं एक नए गेमर्स का भी ध्यान सिम्प्लिसिटी के हिसाब से इस गेम में रखा गया था और दोस्तो इस गेम को पुरी तरह से तयार होने के बाद से इसी का नाम क्लैश ओफ क्लैंस रखा गया इस गेम को सबसे पहले 2 अगस 2012 को iOS प्लेटफॉर्म के लिए रिलिज किया गया और फिर लगबग एक साल के बाद 7 अक्टोबर 2013 को इसे Android के लिए भी लॉंच कर दिया गया और दोस्तो अपने शुरवात के बाद से ही इस गेम ने मानो धूम मचा दिया यह गेम लोगों के बीच खूब लोग प्रिया हुआ और अपनी लॉंचिंग के तुरंद बादी यह गेम एप स्टोर के टॉफ फाइब गेम्स की लिस्ट में भी पहुँच गया और फिर 2015 आते आते क्लैश आफ क्लैंस एपल के आप स्टोर और गूगल के प्ले स्टोर दोलों जगों पर नमबर वन ग्रॉसिंग गेम बन गया उस वक्त इसकी हर दिन की कमाई 1.5 मिलियन डॉलर्स थी जो कि अपने आप में किसी भी मोबाइल गेम के लिए बहुत ही बड़ी बात है और दोस्तो आज इस गेम की शुरुवात हुए कई साल हो चुके हैं लेकिन आज भी इस गेम को लोग उतना ही पसंद करते हैं जितना की शुरुवात में करते थे उमेद करते हैं कि क्लैश आफ क्लैंस की यह कहानी आपको जरूर पसंद आई होगी आपका बहुत मुले समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद